हाई दोस्तों मैं हूँ अम्रिता और आज मैं काफ़ी फेमस साइफाइ सीरीज ट्रांसफॉर्मर्स एक्स्प्लेन करने वाली हूँ क्लाइमेक्स एक्स्प्लेन हिंदी इस चैनल के साथ कॉलाबरेशन में मुवी के टोटल छे पार्ट है उसमें से पहला, तीसरा और पांचवा पार्ट मैं एक्स्प्लेन करूँगी और दूसरा, चोथा और छट्वा पार्ट क्लाइमेक्स एक्स्प्लेन हिंदी इस चानल पे पब्लिश होगा आज मैं मुवी का first part और second part climax explain in hindi पब्लिश करने वाले है जिसकी link मेंने description box और pin कमेंट में already दी हुई है उसे जरूर देखें और ऐसे ही sci-fi explanation के लिए आप hollywood explain in hindi और climax explain in hindi इस चानल को subscribe करना ना भूले सो Transformers के कहाने शुरू होती है आज से 1,000 साल पहले Planet Sciboutron में साइबरे ट्रोन ये Transformers का Planet था Transformers ये तरह सल एक robotic organism है उन में इंसानों की तरह ही feelings रहती है, DNA रहते हैं दिखने के लिए वो robotic होते हैं लेकिन Advanced DNA के कारण वो अपना physical appearance कोई भी electronic या लोहे की चीज में बदल सकते हैं इनके planet और इनकी दुनिया की शुरुवात All Spark नाम के energy cube से हुई थी All Spark इसी cube ने transformer को भी जनम दिया था और देखते हैं देखते हैं उनकी society form हुई जो एक दूसरे के साथ शांती से रहते थे इन transformer को Optimus Prime लीड कर रहे थे All Spark इस cube में इतनी ज़ाधा शक्ती होती हैं और वो शक्ती पाने के लिए Megatron नाम के transformer ने उसके साथ बगावत की और Optimus और Megatron के बीच में काफी गमासान लडाई हुई इस लडाई के कारण सारे transformer दो हिस्सों में बढ़ गए जो अच्छे transformer थे Optimus के साइट से उन्हें Autobots कहा जाता है और जो Megatron के साथ थे उन्हें Decepticons कहा जाता है इस लडाई के कारण इनका पूरा प्लैनेट डिस्ट्रॉई हो गया जिसके कारण All Spark ये जो cube रहता है वो इनके प्लैनेट से अच्छानक से गायब हो जाता है और वो अर्थ पे लैंड हो जाता है इसे cube की शक्ती पाने के लिए Megatron भी उसका पीछा करते करते अर्थ पे आ जाता है और Arctic Circle में लैंड होता है लेकिन Arctic Circle के थंड के कारण वो वही पे freeze हो जाता है बरफ के नीचे बिना cube हासिल किये ये कहाँ नहीं थी आँच से हजारों साल पहले की उसके पाद 1895 में Captain Archibald Whitwick की नाम के explorer थे वो अपने team के साथ Arctic Circle में कुछ खोज कर रहे थे इसी दर मैं उन्हें गलती से बरफ के एक cave में कैद Megatron दिखे जो वो उसे चेक कर रहे थे तब गलती से उसका navigation system on हो जाता है जिसके कारण cube के location के coordinates Captain Archibald के glasses पे imprint हो जाते हैं उसके बाद Captain Archibald government को ये news बताते हैं अब दोस्ते ये discovery government के हाथ लगती है और अगे उसका क्या होता है government क्या करती है ये हमें आगे पता चलेगा ये था movie का background अब आज के present कहानी की और बढ़ते हैं हम US military का एक base देखते हैं जो कतार में था जहांपे अचानक से Decepticons याने Megatron के army का एक robot जिसका नाम Blackout था वो इस base पे हमला करता है पूरे base में हला मच जाता है उनके सारे signal ब्लॉक कर दिये जाते हैं और वो अंदा धुन लोगों के उपर firing करने लगता है आर्मी के लोग खुद का बचाव नहीं कर पाते उसे बीच में Blackout ये robot US के काफी सारे classified files ढूनने लगता है मानों वो कोई information ढून रहा था लेकिन उसके हाथ जादा कुछ information मिलती नहीं है इस attack में कुछ survivor आर्मी वहाँ से भाग जाती है जिसमें Captain William भी थे अब यहाँ पर US में हम अगले दिन movie के protagonist Sam को देखते हैं जो एक awkward teenager था उसे एक car लेनी थी इसलिए उसके पीता एक second end car खरीद के देते हैं जो के काफी पुराने yellow color की थी लेकिन उसके उपर racing straps थे इसलिए Sam को वो पसंद आती है Sam को school की एक लड़की जिसका नाब Michaela था वो काफी पसंद थी अब उसे impress करने के लिए वो एक party में uninvited जाता है लेकिन उस party से उसे निकाल दिया जाता है उसी दब मैं Michaela भी इस party में होती है जो ही निकल जाती है वो अपने boyfriend पे गुसा रहती है तो Sam यहीं मौका देखता है और उसे lift देता है लेकिन कार अचानक से बंद हो जाती है लेकिन मिकला को कार के बारे में काफी अच्छे से बता होता इसलिए वो repair करने के लिए जाती है अब इनके इस छोटी से date के बाद वो उसे रात में घर छोड़ देता है दोस्तो Sam के Captain Archobald Whitwicky इनका पर्पोता था Captain Whitwicky ने ही Megatron के सबसे पहले खोज की थी और पर पैसे कमाने के लिए Sam उनकी काफी कीमती चीज़े ईबे पे बेच रहा था जैसे कि उनका चस्मा जिस पे cubes के coordinates थे हाला कि वो इन सारे बातों से अंजान था तो दूस्तों चकापे हम US के Defense Department को देखते हैं कतर में हुए attack के कारण US Government चौकन ना हो गई थी और कौन से देश का इसके पीचे हाथ है इसके लिए उन्होंने एक special team बुलाई थी लेकिन वो attack किस नहीं किया उसके picture, video कुछ भी नहीं था प्रूफ के तोर पे blackout इस robot की sound signal ही उनके पास थी जो इस team को अभी decode करनी थी ये team Secretary of Defense John Keller लीड कर रहे थे इसी team में हम Maggie नाम की एक data analyst को देखते है Maggie पूरे दुनिया बर के data को monitor कर रही थी जहांसे उसे उस sound signal की origin का पता लगे कि इसके पीचे कौन सा देश है दूसरे जगा पे हम Air Force One इस flight को देखते है जिसमें President और उनकी कुछ खास लोग थे और उसी flight में Frenzy नाम का दूसरा Decepticon था जो कि वापस backup फाइल को hack करने की कोशिश करता है और सारे secret operations project की information वो लेने लगता है और उसे finally वो फाइल मिलती है जो वो Qatar में और यहाँ पे डूनने की कोशिश कर रहा था ये फाइल और किसी की नहीं बलकि Captain Archibald की होती है वो ये details डाउनलोड करने लगता है और डाउनलोडिंग की दौरान वो वापस अपने sound signal release करता है और यही signal Maggie catch करती है अब ये लोग उसके सारे signal block करते है इसके कारण robot में downloading रुख जाती है और backup room में लोग भेजे जाते हैं उस robot को मारने के लिए लेकिन वो robot सब को मार गिराता है और एक radio का रूप लेके वहाँ पे छुप जाता है जब flight land करती है तब वो एक police की car को hijack करके Captain Archibald के family के बारे में search करता है internet पे और उसे Sam के eBay के page में उस glasses की जानकारी मिलती है उसका address पे उसे पता चलता है और उसे वो ढूणने के लिए निकल पड़ता है तो दूसरे जगा पे Maggie, Secretary of Defense John और बड़े लोगों को बताती है कि ये attack किसी देश ने नहीं बलकि एक अलग entity ने किया है शायर ये entity अपने दुनिया के नहीं है लेकिन उसके seniors उसकी ये बात मानते नहीं और उसे निकाल देते है Maggie को बार-बार लग रहा था ये hacker कोई इंसान नहीं है और इसके बारे में और जानकारी निकालने के लिए वो sound के signal अपने personal memory card में copy करती है और वहाँ से वो निकल के अपने दोस्ते मिलने आती है Glenn जो कि बहुत बड़ा hacker रहता है वो उस message को decode करने लगता है और उस message में उसे एक embedded message मिलता है जिसमें लिखा था Sector 7 और Project Iceman अब Sector 7 ये क्या है और Project Iceman क्या है ये हमें जल्दी पता लगेगा अब इन्हें आगे कुछ पता चलता लेकिन तभी FBI इन लोगों को पकड़ लेती है और दोनों को भी custody में ले आती है तो दूसरे चगा पे हम attack से बचे हुए soldiers को देखते है कतार में जो कि अभी भी desert में घूम रहते हैं और US को contact करने की कोशिश कर रहे थे इने lead कर रहे थे Captain William कुछ समय के बाद वे लोग गाव पहुँचते हैं और US Defense को contact करते हैं लेकिन तभी Blackout का दूसरा रोबोट जो की एक बिच्चु की तरह दिख रहा था वो उन पे attack करता है और देखते ही देखते सारे गाव को वो तबा कर देता है लेकिन तब तक US Defense Secretary से contact हुआ था और वे लोग इनकी location ट्रैक करते हैं और उस रोबोट पे missile launch करते हैं अब आते हैं Sam की तरफ एक रात को Sam notice करता है कि उसकी कार अचानक से बीना driver की चालू हो जाती है जहाँ पे वो देखते ही देखते एक transformer में बदल जाती है और आस्मान में एक signal भेजती है अब ये देखने के बाद वो अपने कार से डरने लगता है पुलीस को सारी चीजे बता देता है लेकिन पुलीस इसकी बात मानने के लिए तयार नहीं होती दरसल यहाँ पे Sam की कार Autobots होती है जिसका नाम Bumble भी था अब अगले दिन उसकी कार उसका पीछा करने लगती है इसलिए वो डरते हुए अपनी मा की साइकल लेके घर से भाग जाता है तब रास्ते में उसे मिखैल दिखती है इसकी ऐसे डरी हुई हालत देखके वो भी अपने स्कूटी से उसका पीछा करने लगती है तो Sam भागते हुए एक बड़े से गोडाओं के एरिया में आता है जहाँ पे फाइनली उसे पुलीस की कार दिखाई देती है वो उनसे मदद मांगने लगता है लेकिन वो पुलीस की कार नहीं थी बलकि वो खुद Frenzy Robot था और देखते देखते वो असली रूप में आ जाता है Transformer के और Sam को मारने लगता है वो बचके वहाँ से भागता है तो मिखेल उसे मिलती है Frenzy दोनों को भी मारने के लिए आता है लेकिन तभी Sam की कार आके उसे बचाती है और बात में Bumblebee खुद भी Transformer के अपने असली रूप में आता है Giant Robot के और दोनों Robot में घमासान लडाई होती है यहाँ पे Bumblebee Frenzy को मार गिरा के जखमी करता है अब Frenzy जखमी हुआ था इसलिए वो उस Mini Robot के तरू खुद को मिखेल के मोबाइल में Convert करता है और उसके बैग में जा चुपता है यहाँ पे यह लडाई देखके Sam और मिखेल दोनों भी Bumblebee से डर रहे थे लेकिन वो वापस गाड़ी का रूप लेता है और इन दोनों को दूसरे लोकेशन पे ले जाता है यहाँ पे दूसरे दरफ हम देखते है Earth के और बहुत बड़े Metroid गिर रहे थे और वो सारे Sam के एरिया के आसपास ही आ गिरते है दरसलिए कोई Metroid नहीं बलके खुद Transformer थे एक लोकेशन पे रियूनाइट होते है और Bumble भी Sam और मिखेल को लेके वही पे आता है यह Transformer Autobots थे और इनी में हम Transformer के लीडर Optimus Prime को भी देखते है इनके साथ साथ Ironhide, Jazz, Ratchet ऐसे कई सारे Transformer थे और Bumble भी जो था वो Sam का Protector था यहाँ पे Optimus Prime उनके पूरे प्लानेट और Megatron के लड़ाई के बारे में Sam को बताता है और आगे कहता है कि जब से Megatron Earth पे है काफी सारे Decepticons Earth पे अलग-लग हिस्से में मौझूद है जो कि All Spark यानि उस Cube और Megatron को ढून रहे है अगर Megatron जग गया तो वो Earth की Machineries को जिन्दा करके एक आर्मी खड़ा करेगा और इनसानों को वो मार डालेगा ये सब कुछ वो उस Cube के मदद से करेगा इसलिए हमें उस Cube को ढूनना है और डिस्ट्रॉय करना है आगे वो बताता है Megatron की खोच तुमारे दादा जी ने की थी और गलती से Megatron का Navigation System on करने के कारण उस Cube की Location उनके Glasses पे आ गई थी इसलिए उन्हें वो गलास चाहिए ताकि उसके थूँ वो Cube तक पहुँच सके ये चाहने पर साम इन सारे Transformers को अपने घर लेके आता है वेहिकल फॉर्म में लेकिन घर पहुचने के बाद ये सारे Transformers अपने असली रूप में आते हैं जिसके कारण उसे काफी प्रॉब्लम होने लगता है कैसे तैसे वे अपने दादा जी के Glasses तो ढूण लेता है लेकिन वहाँ पे एक अलग ही इशू आता है वहाँ पे Sector 7 इस Department के लोग आके उन्हें कस्टडी में लेते हैं और इनको एलिएंज याने Transformers के बारे में पूछने लगते हैं अब दस्तो सेक्टर 7 ये Top Secret Paramilitary Government ब्रांच होती है मुवी के स्टार्टिंग में ही मैंने बताया था कैप्टन आचोबॉल्लिया ने सैम के पर दादाजी ये सारी information गवर्मेंट को बता देते हैं Megatron के बारे में इनसानों के लिए Megatron जैसे Giant Robot बहुत ही बड़ी चीज थी इसे लिए ये Secret Department उसके उपर Study करने लगता है ये Project काफी Secret रखा जाता है ताकि धरती के बाकी देश इसमें इंटरफेर ना करें इसी Project को Project Iceman भी कहा जाता था अब इनको कस्टरडी से लेके जा रहे थे तभी ये लोग Transformers के बारे में कुछ भी नहीं बताते हैं लेकिन तभी सारे Autobots से अब लोग आते हैं और Sam के मदद करते हैं और उने एजेंट्स को रोकते हैं लेकिन दोस्तों तभी तक Sector 7 के बाकी एजेंट ने बैक अप बूलाया था जो कि Sam, Mikael और Bumble भी को अपने कस्टरी में लेके जाते हैं और Autobots उन्हें रोक नहीं पाते हैं क्योंकि इंसानों को रोकने के लिए उनके साथ लड़ाई करनी पड़ेगी और Autobots इंसानों को कभी भी हाम करना नहीं चाते थे लेकिन Optimus को Sam के दादाजी के glasses मिल जाते हैं जिसे वो Cube को ढूडने का फैसला करते हैं अब Earth भी इतने सारे aliens और Transformer का हमला हो रहा है इसे लिए Sector 7 के agents बाकी लोगों की मदद लेने के लिए जाते हैं जैसे कि वो लोग सबसे पहले Secretary of Defense के office में जाते हैं और उनके head John को बताते हैं कि ये जो हमले हो रहे हैं उसमें कोई देश involved नहीं है बलकि ये Transformer ने किया है जो कि दूसरे planet के लोग हैं इन्होंने जब Mars पे अपना rover छोड़ा था कुछ सालों पहले तो वहाँ पे भी Transformer की image capture हुई थी अब ये जानने के बाद फाइनली Defense Secretary को Maggie के बातों पे विश्वास हो जाता है कि कोई ये और entity है इसलिए वो Maggie और उसके दोस्त Glenn को release करते हैं फिर उसके बाद इन तीनों को भी Sector 7 के main secret office में लाया जाता है तो दूसरे जगा Sam, Mikhail और Bumblebee इनको भी Sector 7 के ही उस main location पे लाया जाता है और तीसरी जो army के survivors थे जो अभी भी Qatar में थे उन्होंने भी Decepticons को देखा था इसलिए उनको भी Sector 7 के secret office में लाया जाता है जो कि who are damn के यहाँ पे था तो दूसरे जगा पे Autobots उन्हें glasses को scan करते हैं और उन्हें पता लगता है कि cube का location यहाँ से 230 miles के radius में है और वो लोग उस cube को लेने के लिए निकल पड़ते हैं अब यहाँ पे सारे team Sector 7 के main office में आई थी और यहाँ पे हमें Sector 7 के बारे में पता लगता है वो लोग सबसे पहले Tom, उनके director को मिलते हैं और वहाँ पे इन सब को Megatron दिखाया जाता है जो कि इन्होंने इतने सालों से उसी frozen condition में उसे रखा था वो पताते हैं कि इसकी खोज Sam के दादा जी ने की थी Tom उन्हें बताता है धरती पे जितने भी inventions हैं मोबाइल से लेकि spaceship वो Megatron को study करते हुए ही उन्होंने बनाए हैं उन्हें पता था कि वो advanced alien है और उसके पीछे उसके लोग भी रहेंगे लेकिन अब अचानक से उन लोगों ने धरती पे attack करना शुरू किया था इसलिए sector 7 इन सारे लोगों के भी मदद ले रहा है फिर Sam उन्हें Transformer के planet और उनके हकीकत के बारे में बताता है आगे वो ये भी बताता है कि Megatron अब इनसानों को तभा करना चाता है इसलिए वो cube मिलना बहुत ही ज़रूरी है फिर Tom और एक surprising चीज बताता है Allspark नाम का वो जो cube है वो दरसल sector 7 के लोगों के पास ही था वो बताता है कि ये cube 10,000 BC पे धर्ती पे आया था उसकी energy radiation इतना ज़्यादा था कि उसे चुपाने के लिए ही उसकी surrounding में बड़ा सा concrete और ये हुवर dam बांदा गया था थाकि कोई भी alien उसे ढूणना पाए इस cube में बहुत ही power थी वो Glenn का phone लेते है और Allspark की power यूज करके उस phone को एक transformer में बदल देते है जो कि काफी violent बन जाता है और box को मारने लगता है इसलिए उस tiny robot को ये लोग destroy कर देते है याने कि इस cube में जितने power थी उसे इंसान भी handle नहीं कर सकते थे अब इसी discussion के दोरान frenzy जो कि मिखेल का mobile बना था वो भी इनके office में आ जाता है उसे एक जगा पे Megatron और दूसरे जगा पे वो cube मिल जाता है और वो सबसे पहले दुनिया भर में जितने भी Decepticon से उनको signal भेजता है attack करने के लिए और यह location भेजता है और यहाँ धर्ती पे अलग-अलग vehicle जो Decepticon से वो अपने असली रूप में आते हैं और देखते ही देखते थोड़ी देर के बाद वो dam पे आके हमला करने लगते हैं इसी में blackout, barricade, bone crusher ऐसे कई सारे Decepticon होते हैं frenzy इनके computer को hack करके Megatron को unfreeze करने लगता है जिससे वो धीरे-धीरे होश में आने लगता है यह देखके इनके office में हला मत जाता है अब कैसे भी उन्हें उस cube को protect करके Megatron के हाथ में लगने नहीं देना था इसलिए Sam के काफे request के बाद यह लोग Bumblebee को release करते हैं ताकि वो उस cube को protect करें Bumblebee जब होश में आता है तब वो cube को देखता है और उस cube को वो shrink करता है ताकि वो easily transport हो सके और फिर वापस वो एक car में कर्मोट हो जाता है वो cube Sam को देता है और Sam मिखेल को लेके वो वहाँ से भाग जाता है यहाँ पे देखते देखते Megadron unfreeze हो जाता है उसका giant rook देखके सब लोग भागने लगते हैं उसे काफे गुस्सा आता है कि cube यहाँ से guy up हो गया है वो Decepticons को order देके Bumblebee के पीछे भेजता है अब यहाँ Bumblebee के पीछे भी Decepticons लगे थे तब ही वहाँ उसे रास्ते में Autobots भी मिल जाते हैं और सब लोग reunite होते हैं और इनकी लडाई शुरू होती है देखते ही देखते ही लडाई पूरी शहर में आ जाती है जहाँ पे Optimus की लडाई Bonecrashers से होती है यहाँ पे आर्मी के बागी के लोग Decepticons को मारने की कोशिश कर रहे थे Megatron Sam के पीछे पड़ा हुआ था वो Cube लेने के लिए Optimus आके Sam को बचाता है और उन दोनों में काफे लडाई शुरू हो जाती है इस लडाई में Optimus भी कमजोर पढ़ने लगता है और तभी Optimus Sam को कहता है कि अगर मैं लडाई में हारने लगा तो वो Cube मेरे चेस में इंसर्ट करना Cube के शक्ती से मैं खुद को साक्रिफाइस करके Megatron को डिस्ट्रोई कर दूँगा लेकिन जब Optimus इस लडाई में हारने लगता है तब Sam Optimus के बज़ाए वो Cube खुद Megatron के चेस में ही इंसर्ट करने लगता है जिसके कारण उसकी सारी पावर Megatron को डिस्ट्रोई करने लगती है और देखते ही देखते Megatron मारा जाता है और थोड़ी तेर के बाद ये लडाई खतम हो जाती है बागी के Decepticons को Army और Autobots ने मार दिया था इस लडाई में Sam के कारण ही वो Cube और Autobots जीत कहे थे इसलिए Optimus Sam और Army के लोगों को थैंक्यू कहता है अब मुवी के आकरे में Bumble भी Sam की कार बनके ही Earth पे रहने का फैसला करता है Optimus Megatron की शरीर से Cube का जो आकरी पीस रहता है वो उसे ले ले लेते हैं और फिर Government Megatron और बाकी के Decepticons की शरीर को समुन्दर के गहराईयों में डाल देते हैं Sector 7 इस प्रोजेक्ट को close कर दिया जाता है और आकरी में सारे Autobots वापस secretly अपने अपने वेहिकल बनके रह जाते हैं Earth पे क्योंकि उनका प्लानेट वैसे ही डिस्ट्रोई हो गया था साम और मिकेला उनका एक रोमांटिक रिलेशन शुरू हो जाता है और मुवी इधर ही खतम हो जाती है मैं जल्दी पार्ट 3 रिलीज करूँगी अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो प्लीज इसे लाइक कीजें मैं मिलूँगी आपसे अगले वीडियो में तब तक के लिए बाबाई